असलाम वालेकुम एवरीबन कैसे हैं आप सब आई होब कि आप सब ठीक होंगे और यह मैंने बेटे का लंच बॉक्स पैक किया है जिसमें मैंने आज बनाई थी आलू की पकोड़ियां और कुछ बिस्किट्स मैंने उसमें रखे थे और उसके बाद में एक मैंने मोन फिल्स का को पॉफ दूरी होता था इसमें इसित और घड़ा भी नहीं होता है वहेसे पसंद बहुत कई और देली पधि पराटे खाकर ही कोईलियां यह पैक बहुत ज़ेंकर दोब भींसकेशी थे खेद से साथ तो जिस दिन मैंने वीडियो अपलोड की थी उस दिन मैंने बनाई थी चने की दाल की कतली बर्फी जो आप चाहें कह सकते हैं बहुती जादा यह टेस्टी लगी थी, बनने के बाद, और यह इस तरह के, पिसिज गठ होके आये थे, और बहुती जादा यह यमी लग रहे थी, और होड़ी सी मैंने बनाई थी, ज्ञदा कवांटि इडिमनिन मैंने नहीं बनाई थी, क्योंकि पहले मैंने सोचे था कि, तो तो इसमें बहुत ज्यादा गजब का टेस्ट आहरा था शादी से पहले मेरी ममा बनाती ती ज्यादा टेश्टी लगती थी वो भी तो इसलिए मैंने कभी नहीं बनाइए थी तो मैंने ट्राय करके देखा थी देखा बहुत ज्यादा च्करण एचे सप्सी और और उसके साथ बनाई थी मैंने पूरिया चुकि मैं वीडियो शूट करना इसका भूल गए थी और उसके बाद में मेरे पास थोड़ा सा दलिया रखा हुआ था तो मैं उसको भून के भी रख दिया था और ये कुछ सूजी मेरे पास रखी हुई थी इसको भी मैंने पून के एक जार में गलास के जार में मैंने इसको रख दिया है और इंशालला कल फिर से इसकी मैं कतलिया बनाऊंगी सूजी की मैं घंडा होने के लिए इसको भढ़का लिये एक होने के लिए और एपशिव चुकर जाला की कटो के वि tu मुझान वशिए कि यूभने जाओ oil मेरा यहां पर अच्छे से पकेगा उतनी देद मेंने salad कट करके रख दी थी और यहां पड़ मने प्यास को हल्का सा फ्राय किया है उसके बाद में मैने मैंने में चिकन डाल दिया है मैराने Connecticut मिरे पास टाइम नहीं था आज आय revision पापा तो उनके लिए मैंने बनाया था चिकन स्टू और जादा मैं रेसिपी शेयर नहीं कर पाई थी और इसलिए मैं जल्दी जल्दी खाना बनाना था और यह देखें मैंने इसमें जिंजर गाली का पेस्ट डाला है और बाखी चीज़े भी मैंने इसमें एड की हैं जो कि म पर मैं सभी कपड़े एक साइड पर कर रहे हूं पहले सबसे पहले मैं अपने हस्बेंड के और अपने बेटे के कपड़े आइरन करूंगी क्योंकि इन में थोड़ा सा एक्ट्र टाइम लगता है और अपनी कपड़े मैंने एक साइड पर निकाल लिये हैं उनको में बाद म नैंने इन दोनों के कपड़े को आइरन करना है जल्दी जल्दी और कफी सारे खटा हो गये थे बढ़ जब बैट जओ करने के लिए आरेन तो पोगा जल्दी से आइरन हो जाती है इतना वक्त नहीं लगता है तो आज मैं बैट गई हो लेकर सारे कपड़े निकाल ले हैं मैंने और इन सभी कपड़ों को आइरन करके ही आज दम लेना है और सबसे ज़्यादा टाइम लगता है शर्ट को प्रेस करने में और इन पर अच्छे से आइरन भी बॉर्न काम है यह सबसे ज्यादा शट्स को आइरन कर ना उसमें सबसे ज्यादा वक्त लगता है और आइरन को पेले मैंने बहुत अच्छे से कु गरम किया है क्युकि चपले बहुत ज्दा होनी चीए प्रेस京न को बहुत अच्छे से करम करके ही मैं करती हूं इनके कपड़ों पर और वीडियो को फास्ट पावर करने के बात भी इतना वक्त लगता है यह देखें आप कितना ज्यादा टाइम लग गया है एक शर्ट में ही और बहुत ही ज्यादा अच्छे से आइरन करना होता है शर्ट को इसलिए थोड़ा टाइम लग जाता है ह Highssle को मैंने अच्छे से आईरन किया है एक साइठ कर मेरे हस्बेंड के और मेरे बेटे के करहें है volume और सबसे पहले मैं अपने कपड़े सेट कर दूंगी जो मेरे डेली वाले कपड़े हैं डेली यूज में जो आते हैं मेरे कपड़े वो सभी मैंने सेट की हैं उसके बाद में मैंने अलग-अलग सभी कपड़ों को डिवाइट कर दिया है और इस तरह से मैं कपड़े अपनी जगह पर सेट करती जा रही हूं और मैंने अपने हस्पेंट के भी कबड़े अच्छे से सेट कर दिये हैं उसके बाद में नेक्स्ट हो गया था मैंने बनाए थे सूजी की कतली या बर्फी जो भी आप कह सकते हैं और ये सबी प्रिप्रेशन मैंने करके रखी थी सारे ड्राइप रूड्स मैंने कट करके रख दिये थे और अच्छे से साफ कर दिया था उनको और इधर मैं चाशनी पका रही थी और मैंने कब से अच्छे से मीजर करके इसमें शुगर एड़ की है और अच्छे से बॉइल ले रही हूं मैं इसमें क्यूंकि मुझे बनानी थी दो तार की चाष्नी एक तर उसमें पूरा आना चाहिए और एक तर उसमें हलका सा दिखाई देगा और यह सारी प्रेपरेशन मैंने करके रखी है और बस चाष्णी बनने वाली है तो मेरे उच्जी रेडेंगी ने इस तरह से से जमाया था यह देखें मैंने पहले तेसी घी प्लेट्स में या ट्रे में जो भी आपके पास कोई बड़ा इस तरह का परतन है उसमें आप अच्छे से ग्रिस कर लेंगे और यह देखें चाशनी मेरी ओल्मॉस्ट रेडी है यह देखें दो तर की चाशनी इसमें मेरी एक त सिल्का सथार इसमें आया हुआ है इसी तरह की हमें ऊंस्तार सीट यह इसकी और वो परफेक्ट बनी है एक तम और मैंने एक बड़ा सा बरतन ले लिया है जिसमें इसको मुझे मिक्स करना है इस चाशनी को और सूजी को मुझे मिक्स करना है और ये मैंने राइफ फूर्स को एक जगा पर कर लिया है और यहां पर मैंने इस बड़े बरतन में सूजी एड़ की है थोड़ी थोड़ी में मुझे दो ब कर दिए जल्दी-जल्दी से मेरे हस्भेंड मेरी हमेरी हयल आ रहे थे उन्होंने चाशनी यह डाली थी और में mix करते जा रहे थी और चल्दी-जल्दी से प्रेच करना होता है जिस meحमने ग्रीसिंग की है गी की उस پ्लेट में हमें इस तरह से इसको रखना था और अच्छे से इसको प्रेस करना है इस तरह से और उपर से जो भी हमारे पास ड्राइफ रूट्स है अभी मैंने ये सभी ड्राइफ रूट्स डाल दिये हैं और इसको एक बार फिर से मैंने अच्छे से प्रेस कर लिया है और प्रेस करने के लिए मैंने कटोरी का यूज किया है और ये देखें एकदम परफेक्ट सेट हुए हैं उसके बाद में थोड़ी सी सूजी मेरी बच गई थी जो मैंने सूजी का और चाशनी का मिक्चर बनाया था और यहां पर मैंने उसको भी अच्छी तरह से सेट कर दिया है और फॉरन यहा इसमें चाशनी आड़ करने लगी हूं और इस तरह से देखें यहां पर ये सूजी की जो कतली बरफी हैं इस तरह से कट हुए थी और बहुत जाधा टेस्टी लग रही थी और दो शेप में मैंने कट की थी एक टलेयों को और यह बहुत असानी से टूट रही थी और नहीं यह सॉफ्ट थी और नहीं जादा यह हार्ड बनी थी यह देखें मैं आपको तोड़कर भी इसे दिखाऊंगी और यह मैंने यहां पर आपको रखके दिखाया है प्लेट में और यह बहुत जादा यह देखें अच्छी तरह से तूट गई है और उसके बाद में मेरे बेटे क खानी थी तुरी की सबजी जो की मैंने बनाई थी और उसके बाद में मेरे बेटे को साथ में फूर्ट भी खाने थे तो मैंने उसको कट करके दिये हैं नाशपाती और अनार जो फूर्ट मेरे पास रखके हुए थे वो मैंने उसको कट करके दे दिये हैं तबी वो खाना खा तो तक के लिए अल्ला हाफीज दौाओं में याद रखें टेक यार वे तुक्राइब